जिलादिकारी ने लिया गोवर्धन के विद्यालेओं में बोर्ड परिक्षावं की विवस्ता का जाइजा उत्तर परदेश मादमेख रिक्षा परिशत के दोरा आयोजित बोर्ट परिक्षाएं जहां प्रारम हो चुकी है वहीं परशाशन ने भी नकल वीन परिक्षा कराने के लिए अपनी कमर कसली है इसी के चलते गोवर्दन के कामिनी गल्स इंटर कॉलिज में चल रही बोर्ट परिक्षाओं का और उसकी विवस्ताओं का जायजा लेने के लिए खुद जिलादिकारी मत्रा सरवग रामिश पहुचे और विद्याले के क्लास रूम का सीसी टीवी कैमरो तदा अन्य ववस्ताओं का गहनता से निरिच्छन का जायजा लिया और विद्याले के प्रवंद्गों को नकल वीन परिक्षा कराए जाने के संबंद में आवश्रक दिशा निर्देश दिये जिला दिकारी सरवग रामिश ने बताया कि उन्होंने खुद परिक्षा केंद्र का निरिच्छन किया है बच्चों के क्लास रूम में भी जाकर उन्होंने चेक किया है कई भी कोई आनिमित्ता नहीं पाई गई है और नकल भी परिक्षा कराने के लिए संबेदन शील इस्तानों पर मजिस्ट्रेटों की ड्यूटी लगाई गई है जिससे की सभी परिक्षाएं शांती पूर्वक नकल भी हीन हो रही है अबने आज गोबर्द ने सतकामी ड्रको लेकर दोरा किया या एकजाम चल रही है देखें पूरी तरह से परिक्षा सांती पूर्वक नकल भी हीन हो रही है हम लोग मजिस्टेट मैस्वयम हमारे एसडिया मेडियम सारे लोग परिक्षा के लिए द्यूटिया भी लगाई गी है लोग निकल भी रहे हैं जो परिक्षा के अंदर आवश्चक थे जहां पर थोड़ी संवेदन सीलता थी कि वहां पर स्थ स्टेटिक स्टूल भी लगाए गया है यहां पर मैने देखा कि समया कामर्स और फिजिक्स के प्रश्चंपत्र है परिक्षा सफुसल संपन हो रही है निर्वेवित और मैंने कंट्रोल रूम को देखा विद्यार्थियों को कमरे में भी जाकर के मैंने रूप्षा किया किसी प्रकार की कोई अनिमित्ता यहां पर परिक्षा निर्वेग्न और नकल वहीं संपन हो यह हम सब लोगों का प्रयास है